नमस्कार, आप देख रहे हैं पी सेवन भारत। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, जनपद मिर्जापुर के थाना लालगंज क्षेत्र से। जी हाँ, थाना लालगंज क्षेत्र के बरौंधा चौकी अंतर्गत लावारिस लाश मिलने से हड़कंप मचा। जी हाँ, लावारिस लाश मिलने से यह खबर सनसनी फैल गई। आपको बता दें कि थाना लालगंज क्षेत्र के बरौंधा चौकी अंतर्गत लावारिस लाश की सूचना मिली, यह खबर सनसनी फैल गई। घटना की सूचना मिलते ही अपर पुलिस अधीक्षक महेश अत्री, क्षेत्राधिकारी दीक्षांत राज, लालगंज इंस्पेक्टर ज्ञानुप्रिया, बरौंधा चौकी इंचार्ज धर्मनारायण फॉरेंसिक टीम के साथ मौके पर पहुंचकर ग्राम प्रधान की मौजूदगी में शव को पंचायत नामा करके पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। आपको बता दें कि जनपद प्रयागराज और मिर्जापुर के बॉर्डर पर 50 वर्षीय अधेड़ की हत्या की सूचना पर घटना स्थल पर सैकड़ों लोग पहुंचे। फॉरेंसिक टीम के साथ जांच पड़ताल के लिए लाश को लेश के पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। आप देख रहे हैं पी सेवन भारत की बड़ी खबर, थाना लालगंज के बरौंधा चौकी अंतर्गत लावारिस लाश मिलने से हड़कंप मचा। देखिए खास रिपोर्ट।
सर आज जो अज्ञात शव बरामद हुआ है थाना लालगंज अंतर्गत बरौधा चौकी अंतर्गत इसमें सर कुछ जानना चाहेंगे हम लोग?
बरौंधा चौक।
आज सुबह थाना लालगंज पुलिस को ग्राम नेड़ी कठारी से सूचना मिली कि एक शव नेड़ी कठारी गांव के निकट पड़ा हुआ है। इस सूचना पर चौकी इंचार्ज, थाना प्रभारी, सीओ और मैं खुद मौके पर पहुंचा और मौका मुआयना किया गया। प्रथम दृष्टया उसके सिर में चोट लगी हुई है और बॉडी को पोस्टमार्टम हेतु तो मॉर्चरी भेजा जा रहा है। लॉ एंड ऑर्डर की कोई समस्या नहीं, एकदम शांति है। इसमें आवश्यक वैधानिक कार्रवाई कर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
सर आप।